Bihar में Love Jihad का एक और बड़ा मामला, आखिर कब तक टीका लगाकर लड़कियों के साथ होगा Love Jihad? क्यों योगी से गुहार लगा रहा है पूरा बिहार? नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज 1 इंडिया और मैं हूं आपके साथ समृद्धि कौशिक। बिहार के Begusarai से Love Jihad का एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। इसकी जानकारी मिलते ही गांव के सैकड़ों लोग जमा हो गए। इसी बीच सांसद गिरिराज सिंह वहां पहुंचे और लोगों से एकजुट होने की अपील की। दरअसल पीड़ित परिजनों ने शादी का झांसा देकर एक मुस्लिम युवक पर लड़की को अगवा करने की एफ I R दर्ज कराई है। आपको बता दें कि वीरपुर थाना क्षेत्र के सरौजा गांव की रहने वाली एक व्यक्ति की अठारह साल की बेटी पांच अक्टूबर से ही लापता है। उसके परिजनों ने गांव के रहने वाले मोहम्मद अशरफ पर शादी का झांसा देकर अगवा करने का आरोप लगाया था। साथ ही थाने में अगवा करने की एफ I R भी दर्ज कराई थी। पुलिस पर लगातार आरोप लगाया जा रहा है कि तीन दिन बीत जाने के बाद भी पुलिस ने अब तक कोई कार्रवाई नहीं की है, जिसको लेकर ग्रामीणों में काफी ज्यादा आक्रोश भी है। आपको बता दें कि रविवार को सैकड़ों ग्रामीणों की मौजूदगी में पंचायत हुई। इसमें केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह भी वहां शामिल थे। उन्होंने कहा कि टीका लगाकर और भगवा गमछा पहनकर हिंदू बच्चियों के साथ आखिर कब तक Love Jihad किया जाएगा। इसके पहले इस गांव की चार बच्चियों के साथ भी Love Jihad का मामला सामने आ चुका है। इसको लेकर उन्होंने एस पी से बात भी की और एस पी ने बच्ची की बरामदगी का आश्वासन भी दिया। मगर प्रशासन पर लगातार आरोप लग रहा है कि खोतापुर में मंदिर को तोड़ दिया गया है और पुलिस प्रशासन सिर्फ हिंदुओं को ही जेल भेजती है। एक बार फिर Love Jihad की घटना हुई है। ऐसे में क्या हिंदू Begusarai छोड़कर चले जाएं? उन्होंने जिला प्रशासन को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर लड़की बरामद नहीं हुई तो लोग एकजुट होकर विरोध प्रदर्शन भी करेंगे। इस दौरान गिरिराज सिंह ने कहा कि बिहार में हिंदू सुरक्षित नहीं रहेंगे तो क्या वो लोग यूपी में योगी जी के राज्य में चले जाएं? बिहार सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि सरकार वोट बैंक की राजनीति के तहत कोई कार्यवाही नहीं कर रही है। इस दौरान लोगों ने जमकर जय श्री राम के भी नारे लगाए। आपकी इस खबर पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए न्यूज 1 इंडिया के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।